पाठ का शीर्षक है Dhwani Ka Swaroop. इस पाठ के अध्ययन के उपरांत हम ध्वनि के अर्थ को समझ सकेंगे, स्फोट और ध्वनि के बीच संबंध को जान सकेंगे, ध्वनि से सौंदर्य की प्रतीति की प्रक्रिया से परिचित हो सकेंगे, ध्वनि का लक्ष्य और उसकी कोटियाँ जान सकेंगे। इसके अलावा ध्वनि काव्य की अन्य प्रकार के काव्यों से श्रेष्ठता से भी अवगत हो सकेंगे। भारतीय साहित्य चिंतन परंपरा में ध्वनि सिद्धांत या ध्वनि का विचार एक अनूठी उपलब्धि है। नवीं शताब्दी ईस्वी में आनंदवर्धन ने अपने प्रतिभा बल से इसे सुप्रतिष्ठित किया, पर इसका विरोध भी हुआ। आनंदवर्धन ने सभी विरोधी मतों का युक्तिपूर्वक और प्रखरता से प्रतिवाद किया, फिर भी उनके अनेक परवर्ती ध्वनि की इस अवधारणा का विरोध करते रहे। आनंदवर्धन से पहले रस का विवेचन मुख्यतः नाट्य केंद्रित ही था। काव्य में रस की चर्चा होती जरूर थी, पर रसास्वाद किस प्रकार होता है इसकी स्पष्ट व्याख्या नहीं हो सकी थी। आनंदवर्धन ने सौंदर्य की प्रतीति या रसास्वाद को व्यंग्यार्थ के रूप में स्थापित कर इस समस्या का एक समाधान प्रस्तुत किया। आनंदवर्धन की एक बड़ी विशेषता यह भी है कि उन्होंने अपने मत का प्रतिपादन करने के साथ ही उसे भारतीय चिंतन परंपरा के बीच व्यवस्थित करते हुए रस के संपूरक सिद्धांत के रूप में प्रतिष्ठित किया। साथ ही उन्होंने रीति, गुण, अलंकार आदि का भी काव्य प्रक्रिया में अंतर्भाव करते हुए उनका समुचित महत्व भी स्वीकार किया। आनंदवर्धन की रचना ध्वन्यालोक नाम से प्रसिद्ध है। उसके कई अन्य नाम मिलते हैं: काव्यालोक, सहृदयालोक, सहृदयावलोक, सहृदय हृदयालोक, पर प्रचलित नाम ध्वन्यालोक ही है। ध्वन्यालोक कुल चार उद्योतों में निबद्ध है। उसके तीन अंग हैं: कारिका, वृत्ति और उदाहरण। दसवीं ग्यारहवीं शताब्दी के आचार्य अभिनव गुप्त ने लोचन नाम से ध्वन्यालोक पर टीका लिखी है, जो अपनी महत्ता के कारण उससे अब अभिन्न हो गई है और ध्वन्यालोक की समझ का अनिवार्य हिस्सा है।
Dhwani Ka Swaroop विवेचन करने से पहले अब हम उससे संबद्ध दो प्रमुख अवधारणाओं, ध्वनि और स्फोट पर विचार करेंगे। ध्वनि का सामान्य अर्थ आवाज़ ही है, जैसे घंटा ध्वनि, किंतु ध्वनिकार ने इसका प्रयोग विशेष अर्थ में किया है। स्वयं आनंदवर्धन इस विशेष अर्थ को स्पष्ट करने के लिए कहते हैं, यत्रार्थः शब्दो वा तमर्थम उपसर्जनीकृत स्वार्थौ व्यंक्तः काव्य विशेषः स ध्वनिरिति सूरिभिः कथितः। अर्थात जहाँ अर्थ स्वयं को या शब्द अपने अर्थ को समेटकर उस प्रतीयमान अर्थ को अभिव्यक्त करते हैं, उस काव्य विशेष को विद्वान लोग ध्वनि कहते हैं। अभिनवगुप्त ने आनंदवर्धन की इस कारिका का स्पष्टीकरण अपने लोचन में किया है। उनके अनुसार ध्वनि के पांच अभिप्रेत हैं: वाच्यार्थ, वाचक शब्द, व्यंग्यार्थ या प्रतीयमानार्थ, शब्दार्थ व्यापार और इन सब का समुदाय रूप काव्य विशेष। आशय यह है कि ध्वनि इन पांचों अर्थों का वाचक है, लेकिन वाच्यार्थ, वाचक शब्द और शब्दार्थ व्यापार साधन रूप हैं तथा व्यंग्यार्थ या प्रतीयमानार्थ और उससे संपन्न काव्य विशेष अभीष्ट है। ध्वनि की अवधारणा पर विचार करने के उपरांत अब हम स्फोट की अवधारणा को समझने का यत्न करेंगे। भारतीय चिंतन परंपरा व्याकरण शास्त्र को सभी विद्याओं का मूल और वैयाकरणों को विद्वानों में अग्रगण्य मानती आई है। भर्तृहरि ने उसे यत्नपूर्वक नित्य उपासनीय कहा है, क्योंकि वह दीपक की तरह सभी विद्याओं की प्रकाशक है। ध्वनि की प्रेरणा भी वैयाकरणों द्वारा प्रतिपादित स्फोट की अवधारणा को माना गया है। हमारे द्वारा उच्चरित वर्ण की सत्ता क्षणिक होती है। जब तक दूसरे का उच्चारण करते हैं, पहला विलुप्त हो जाता है। इस तरह वर्ण समुच्चय घटित नहीं हो पाता, तो फिर उनके समुच्चय से किसी अर्थ का द्योतन कैसे हो। वैयाकरणों ने इसके समाधान के लिए नित्य शब्द की कल्पना की है, जो शाश्वत है। हमारे उच्चारण के बाद उच्चरित वर्ण अपना संस्कार बुद्धि या चेतना में छोड़ते हैं। यही क्रम आगे के दूसरे वर्णों का भी चलता रहता है। अंतिम वर्ण के संस्कार रूप में बुद्धि में संस्थित पूर्ववर्ती वर्णों के साथ संयोग से अनित्य शब्द का ज्ञान होता है। इस प्रकार नित्य शब्द के संसर्ग से अनित्य शब्द स्फुटित हो जाता है। वैयाकरणों ने इसे काष्ठ और अग्नि के रूपक से समझाया है। नित्य ध्वनि उसी प्रकार होती है जिस प्रकार काष्ठ में अग्नि वह स्वयं प्रज्वलित नहीं होता, बल्कि अग्नि के संपर्क से प्रज्वलित होता है। इसी प्रकार नित्य ध्वनि अनित्य ध्वनियों के संसर्ग से स्फुटित हो जाती है। जिस प्रकार अग्नि स्वयं को प्रकाशित करते हुए समीपस्थ घटादि वस्तुओं को भी प्रकाशित कर देता है, ठीक उसी प्रकार स्फोट रूप शब्द स्वयं को व्यक्त करने के साथ ही अर्थ को भी व्यक्त करता है। भर्तृहरि ने वाक्यपदीय में स्फोट की व्याख्या इस प्रकार की है। यह संयोग वियोगाभ्याम कर्णैरुपजन्यते स स्फोटः शब्दजा शब्दा ध्वनयोन्यैरुदाहृता। अर्थात कर्णों यानी वागंगों के संयोग और वियोग से जो उपजनित होता है, उस स्फोट स्वरूप शब्द शब्द को ध्वनि के रूप में उदाहरित किया गया है। पतंजलि ने ध्वनि को स्फोट का गुण कहा है तथा स्फोट और ध्वनि में परस्पर व्यंग्य व्यंजक संबंध माना है। ध्वनि से स्फोट रूप शब्द अभिव्यक्त होता है और अभिव्यक्त स्फोट रूप शब्द से अर्थ का ज्ञान होता है। स्फोट का व्युत्पत्ति परक अर्थ करते हुए कहा गया है, स्फुटत्यर्थोस्मातिथि स्फोटः, जिससे अर्थ स्फुटित होता है वह स्फोट है। संक्षेप में स्फोट रूप शब्द से उत्पन्न होने वाले शब्द से व्यंजित व्यंग्यार्थ ही काव्य में ध्वनि होती है। ध्वनि और स्फोट की अवधारणाओं को समझने के बाद अब ध्वनि चिंतन की परंपरा और ध्वनि के विरोधी मतों पर विचार करेंगे। आनंदवर्धन ने काव्यात्मा ध्वनिरीति बुधैर्य समामनात् पूर्व कहकर स्पष्ट किया कि काव्य में ध्वनि की सत्ता कोई नितांत नया विचार नहीं है, वह पहले से ही बुधजन द्वारा स्वीकृत और प्रतिष्ठित है। उन्होंने तो सहृदय जन की मन प्रीति या चित्त प्रसादन के लिए केवल उसके स्वरूप का विवेचन किया है। यह पूर्व परंपरा के प्रति सम्मान या विनम्रता प्रकट करने के लिए कही गई औपचारिक बात भर नहीं है। ऊपर संकेतित ध्वन्यालोक के प्रथम उद्योत की इस पहली कारिका की वृत्ति में इसका विशदीकरण किया गया है। लोचनकार अभिनवगुप्त ने भी अपनी टीका में इसका विस्तार से स्पष्टीकरण किया है कि आनंदवर्धन से पहले ध्वनि किन किन रूपों में काव्य में विद्यमान होती थी। इस प्रसंग में भामह, वामन और उद्भट का स्पष्ट उल्लेख है। परवर्ती आचार्य पंडितराज जगन्नाथ ने भी इस बात का अनुमोदन किया है और लिखा है कि भले ही आनंदवर्धन द्वारा प्रयुक्त ध्वनि आदि शब्दों का प्रयोग यथावत न किया गया हो, पर उसकी स्वीकृति भिन्न नाम रूप से भामह, उद्भट जैसे आचार्यों ने की है।
ध्वनि के ये पूर्व रूप समासोक्ति, पर्यायोक्ति, विशेषोक्ति जैसे अलंकारों में देखे जा सकते हैं। आनंदवर्धन ने ध्वन्यालोक की पहली ही कारिका में ध्वनि विरोधी तीन मतों का निर्देश किया है। अभाववाद, भाक्तवाद और अनिर्वचनीयतावाद। पहला विरोधी मत संभावना पर आधारित या कल्पित है। इस मत के अनुसार शब्दार्थ के चारुत्व हेतु के रूप में पहले से ही अलंकार, गुण, रीति, वृत्ति आदि प्रसिद्ध हैं। ध्वनि से पृथक कुछ भी नहीं है। यदि कुछ हो भी तो उसे पूर्व निर्दिष्ट प्रस्थानों के अंतर्गत ही स्वीकार किया जा सकता है और ऐसा ना भी हो तो उसे एक ऐसा अलंकार विशेष माना जा सकता है जो अब तक अलक्षित रहा हो। भाक्तवादी लक्षणा या गुणवृत्ति में ही ध्वनि का अंतर्भाव मानते हैं। उनके मत में ध्वनि लक्षणा से भिन्न नहीं है। इसी प्रकार अनिर्वचनीयतावादियों के अनुसार ध्वनि का तत्व वाणी के द्वारा किसी प्रकार से अभिव्यक्त करना संभव नहीं है। वह केवल अनुभूति का विषय है, यानी स्वहृदय संवेद्य है। यह मत ध्वनि की सत्ता को अस्वीकार नहीं करता। आनंदवर्धन ने अपनी प्रतिभा के बल पर सभी विरोधी मतों का प्रखर प्रतिवाद किया, किंतु ध्वनि का विरोध पूरी तरह से शमित नहीं हुआ। उनके समकालीन मनोरथ कवि के अलावा मुकुल भट्ट ने अपनी कृति अभिधावृत्ति मातृका, प्रतिहारेंदुराज ने काव्यालंकार सार संग्रह टीका, भट्टनायक ने हृदय दर्पण, धनंजय ने दस रूपक और महिम भट्ट ने व्यक्ति विवेक के द्वारा लंबे समय तक ध्वनि का विरोध किया। पर इस विरोध पर ध्वनि के समर्थकों, विशेषतः अभिनव गुप्त और उनकी कृति ध्वन्यालोक लोचन तथा मम्मट और उनकी कृति काव्य प्रकाश का बल भारी पड़ा। ध्वनि एक अजेय काव्य सिद्धांत के रूप में स्थापित हुआ। साहित्य दर्पणकार विश्वनाथ और रस गंगाधर के रचयिता पंडित राज जगन्नाथ जैसे परवर्ती पंडितों का पोषण पाकर वह स्थायी हुआ। भारतीय साहित्य चिंतन में ध्वनि रस के साथ अब सर्वमान्य सिद्धांत है। ध्वनि एक व्यापक संज्ञा है। वाच्यार्थ, वाचक शब्द, व्यंग्यार्थ, व्यंजना व्यापार और इन सब का समुदाय रूप काव्य विशेष सभी कुछ ध्वनि संज्ञा से संबोधित होते हैं।
यही नहीं, प्रत्यय, उपसर्ग, विभक्ति, लिंग, वचन, संबंध कारक, समास, निपात, काल आदि से लेकर वर्ण, पद, वाक्य आदि सभी में ध्वनि का अधिष्ठान होता है। सभी रूपों और स्तरों में व्याप्त यह ध्वनि व्यंग्यार्थ की सृष्टि और पुष्टि में सहायक होती है। इस प्रकार बहुविध आकार लेने वाली ध्वनि को आनंदवर्धन ने सहृदय जन द्वारा प्रशंसनीय कहा है और उसके दो भेद कहे हैं। यो अर्था सहृदय श्लाघ्य काव्यात्मीति व्यवस्थितः, वाच्य प्रतीयमानाख्यौ तस्य भेदा उभौ स्मृतौ। अर्थात सहृदय जन के द्वारा प्रशंसनीय जो अर्थ काव्य की आत्मा के रूप में व्यवस्थित होता है, उसके वाच्य और प्रतीयमान दो अर्थ माने गए हैं। पहली दृष्टि में यह भ्रम हो सकता है कि प्रतीयमान अर्थ तो ठीक है, पर वाच्यार्थ व्यंग्यार्थ स्वरूप ध्वनि का भेद कैसे हो सकता है? वस्तुतः वाच्यार्थ और प्रतीयमानार्थ में आधार आधेय संबंध होता है। वाच्यार्थ वह नींव है जिस पर प्रतीयमानार्थ रूपी प्रासाद या भवन आकार लेता है। वाच्यार्थ के बिना प्रतीयमानार्थ का अस्तित्व हो ही नहीं सकता, पर असल ध्वनि या समस्त ध्वनि व्यापार का लक्ष्यभूत व्यंग्यार्थ या प्रतीयमानार्थ ही होता है। अतः प्रतीयमानार्थ को स्पष्ट करते हुए आनंदवर्धन आगे लिखते हैं, प्रतीयमानं पुनरन्यदेव वस्त्वस्ति वाणी सुमहाकवीनां यत्तत् प्रसिद्धावयवातिरिक्तं विभाति लावण्यम इवांगनासु। अर्थात महाकवियों की वाणी में प्रतीयमान अर्थ कुछ और ही वस्तु होती है, जैसे रमणियों के एक एक अंग से भिन्न संपूर्ण अंग संस्थान रूप काया में लावण्य शोभित होता है या झलकता है। लावण्य का स्पष्टीकरण करते हुए कहा गया है, मुक्ताफलेषु छायायास्तरलत्वम इवांतरा संलक्ष्यते यदंगेषु तल्लावण्यम इहोच्यते। अर्थात मोती में जैसे छाया के अंतर्गत तरलता अर्थात आभा झलकती है, वैसे ही मोती की आप की तरह काया से झलकने वाली कांति लावण्य कही जाती है। काया से झलकने वाले लावण्य की तरह प्रतीयमान अर्थ भी संपूर्ण उक्ति या काव्य से प्रकट होता है, परंतु वह सहज लभ्य नहीं है, वह काव्य या उक्ति में अंतर्व्याप्त रहता है। उसे शब्दार्थ के नियमों के ज्ञान मात्र से नहीं जाना जा सकता, उसे तो केवल काव्यार्थ के तत्वज्ञ ही जान सकते हैं। शब्दार्थ शासन ज्ञान मात्रेण न वेद्यते वेद्यते सतु काव्यार्थ तत्वज्ञैरेव केवलम। ध्वनिकार के इस काव्यार्थ तत्वज्ञ को ही लोचनकार अभिनव गुप्त ने सहृदय कहा है।
और उसकी विशेषता बताते हुए लिखा है ईशाम काव्यानुशीलन अभ्यासवशाद विशदीभूते मनोमुकुरे वर्णनीय तन्मयी भवन योग्यता ते स्वहृदय संवाद भाज सहृदया, जिनका हृदय दर्पण काव्य के गहन अनुशीलन के अभ्यास से निर्मल हो गया है। और इसलिए उस हृदय दर्पण में वर्णनीय विषय के साथ तन्मय होने की क्षमता आ गई है, वही काव्यार्थ के साथ अपने हृदय का संवाद स्थापित करने वाले सहृदय हैं। ध्वनि अर्थात व्यंग्यार्थ के मर्म को समझने और ध्वनि काव्य का सृजन करने के लिए सहृदयता एक अनिवार्य शर्त है। व्यंग्यार्थ के मर्म का जहाँ तक प्रश्न है, स्वयं ध्वनिकार ने ध्वन्यालोक में इसका अनूठा प्रमाण दिया है। सर्जक की सहृदयता के दृष्टांत स्वरूप ध्वनिकार ने आदि कवि वाल्मीकि की सृजन प्रेरणा और काव्य विषय से तन्मयता का उदाहरण देते हुए बताया है कि कैसे काव्यात्मा स्वरूप व्यंग्यार्थ का काव्य में आधान होता है। काव्यस्यात्मा सैवार्थस्तथा चादिकवेः पुरा क्रौंच द्वंद्व वियोगोत्थः शोकः श्लोकत्वमागतः। काव्य का आत्मा वही अर्थ होता है, जैसे कि पूरा काल में आदि कवि के चित्त में क्रौंच युगल के विछोह से उत्पन्न शोक श्लोक में परिणत हो गया था। अनुभूत विषय से इस तरह की तन्मयता ही ध्वनि काव्य के सृजन की उर्वर भूमि होती है। एक की अनुकूल प्रतिकूल वेदना जब दूसरे की बनती है, तब वह उसके निजी दंश या उल्लास से मुक्त होकर सामान्यकृत होती है। इसे ही आचार्यों ने साधारणीकरण कहा है। फिर इस सामान्यकृत अनुभूति की ही रस प्रतीति होती है। वाल्मीकि का ऊपर संदर्भित लोक प्रसिद्ध श्लोक यहाँ उद्धृत है। मा निषाद प्रतिष्ठां त्वमगमः शाश्वती समा यत्क्रौंच मिथुनादेकम वधीह काममोहितम। काममोहित क्रौंच युगल में से एक का वध कर देने वाले व्याध तुझे अनंत काल तक प्रतिष्ठा प्राप्त न हो। वाल्मीकि की परपीड़ा जनित वेदना और क्षोभ से उपजा अभिशाप इस श्लोक का व्यंग्यार्थ या ध्वनि है। व्यंग्यार्थ या प्रतिमानार्थ के और अधिक स्पष्टीकरण के लिए हम हिंदी कविता से एक अंश उदाहरण के रूप में लेते हैं। यह काव्यांश सूर्यकांत त्रिपाठी निराला की प्रसिद्ध कविता राम की शक्ति पूजा से है। प्रसंग यह है कि राम प्रतिपक्षी की भयावहता और अपने पक्ष की पराजय की आशंका से हताश हैं, क्योंकि उस दिन के युद्ध में हारते हारते हार बस किसी तरह टल सकी है। अगले दिन युद्ध में आशा की कोई किरण दिखाई नहीं दे रही है। राम हताशा की इस मनोदशा में ध्यानस्थ बैठे हैं। कवितांश इस प्रकार है।
ऐसे क्षण अंधकार घन में जैसे विद्युत, जागी पृथ्वी तनया कुमारिका छवि अच्युत। देखते हुए निष्पलक याद आया उपवन विदेह का। प्रथम स्नेह का लतांतराल मिलन, नयनों का नयनों से गोपन, प्रिय संभाषण, पलकों का नव पलकों पर प्रथमोत्थान पतन। कांपते हुए किसलय झरते पराग समुदय, गाते खग नव जीवन परिचय। तरु मलय वलय ज्योति प्रपात स्वर्गीय ज्ञात छवि प्रथम स्वीय। जानकी नयन कमनीय प्रथम कंपन तुरीय। सिहरातन क्षण भर भूला मन लहरा समस्त, हर धनुर्भंग को पुनर्वार जो उठा हस्त। फूटी स्मृति सीता ध्यान लीन राम के अधर, फिर विश्व विजय भावना हृदय में आई भर। इस कवितांश को देखें, हताशा के अंधकारपूर्ण क्षण विशेष में एक स्मृति उनकी चेतना में कौनती है। स्मृति कुमारिका सीता की है। विदेह के सुरम्य उपवन में प्रथम दर्शन की मधुर आत्मीय स्मृति, वही प्राणप्रिया आत्मीय सीता रावण की वंदिनी है। यह स्मृति होते ही राम कुछ क्षण के लिए हताशा की गहन मनोदशा से बाहर आ जाते हैं। उन्हें शिव के धनुष तोड़ने और अपने पूर्व में किए गए पराक्रम याद आ जाते हैं और सीता मग्न राम के अधरों पर स्मृति खेल जाती है। वे हताशा की मना स्थिति को झटक कर विश्व विजेता के भाव से ओतप्रोत उठते हैं। प्रिया के प्रति अनन्य प्रीति राम को हताशा से उबार कर आत्मविश्वास के चरमोत्कर्ष पर पहुंचाती है और प्रचंड पराक्रम के लिए उनमें उद्वेलन पैदा करती है। यह अनूठी प्रीति ही इस कवितांश का प्रतीयमान यानी व्यंग्यार्थ है। पर इस प्रतीयमानार्थ का आधार जैसा कि ऊपर स्पष्ट किया गया है, वाच्यार्थ ही है। आनंदवर्धन ने काव्य में सौंदर्य प्रतीति या रसास्वाद को ध्वनि का लक्ष्य माना है। सौंदर्य प्रतीति या रस ही काव्य में व्यंग्य प्रतीयमान होता है, इसीलिए रसध्वनि को श्रेष्ठ और अभीष्ट माना गया है। आनंदवर्धन ने रसध्वनि के अलावा ध्वनि के वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि नामक दो और रूप भी स्वीकार किए हैं। प्रत्येक कविता में कोई न कोई विषय, भाव या विचार होता ही है जिसे वस्तु कहते हैं। यह वस्तु काव्य में सीधे अलंकार रूप में अथवा व्यंग्य रूप में संप्रेषित की जाती है।
इन्हें ही क्रमशः वस्तुध्वनि, अलंकार ध्वनि और रसध्वनि कहा जाता है। वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि का अपना सौंदर्य और महत्व होता है, किंतु रसध्वनि को ही श्रेष्ठ माना जाता है। इसका अर्थ यह कदापि नहीं है कि तीनों सदैव अलग अलग ही होते हैं यह साथ नहीं हो सकते। तीनों साथ भी हो सकते हैं और स्वतंत्र भी। एक अच्छे काव्य में तो तीनों एक दूसरे को पुष्ट करते हुए होते ही हैं। वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि जहाँ रसध्वनि के साधन और पोषक बनते हैं, वहीं रसध्वनि भी शेष दोनों के गौरव को बढ़ाती है। राम की शक्ति पूजा के चर्चित कवितांश में रसध्वनि को वस्तुध्वनि और अलंकार ध्वनि दोनों पुष्ट कर रहे हैं। स्वयं वस्तु, उसके साधन, अलंकार और व्यंग्यार्थ रूप रस प्रतीति संश्लिष्ट रूप में उसे श्रेष्ठ ध्वनि काव्य के रूप में संपन्न कर रहे हैं। वस्तुतः वस्तु और अलंकार रस सृष्टि की प्रक्रिया को विद्योतित करते हैं। इतना अवश्य है कि उसे पूर्वोक्त नहीं किया जा सकता और हर कविता के घटक और प्रक्रियाएँ एक नहीं हो सकती। आनंदवर्धन ने ध्वनि काव्य को कसौटी के रूप में भी प्रस्तावित किया है। इस आधार पर काव्य की उन्होंने तीन कोटियाँ मानी हैं। उत्तम अर्थात ध्वनि काव्य। इस प्रकार के काव्य में व्यंग्यार्थ की प्रधानता रहती है। मध्यम अर्थात गुणीभूत व्यंग्य काव्य। इस प्रकार के काव्य में व्यंग्य की तुलना में वाच्यार्थ की प्रधानता रहती है, अर्थात वाच्य की अपेक्षा व्यंग्य गौण रहता है। अधम अर्थात चित्रकाव्य। इस प्रकार के काव्य में न तो व्यंग्यार्थ का अस्तित्व होता है, न अर्थगत चारुत्व होता है, केवल चमत्कार पर बल रहता है। ध्वनिकार ने इसे काव्यकोटि में रखा था, पर लोचनकार अभिनव गुप्त और विश्वनाथ ने रस का अस्तित्व न होने के कारण इसे काव्य की कोटि से ही बाहर कर दिया। काव्य में ध्वनि की महत्ता असंदिग्ध है। महत्व की दृष्टि से कुछ उल्लेखनीय बातें इस प्रकार कही जा सकती हैं। ध्वनि सिद्धांत से पहले रस प्रक्रिया मुख्यतः नाट्य से संबद्ध थी। काव्य में उसकी चर्चा अलंकारों के अंतर्गत होती थी। ध्वनि सिद्धांत के बाद रस नाट्य के साथ ही काव्य का भी प्रधान लक्ष्य बना। इससे पहले काव्य के संदर्भ में रस प्रक्रिया का विश्लेषण संभव नहीं हुआ था। ध्वनि सिद्धांत से पहले काव्य के आभ्यंतर के बजाय बाह्य पक्ष पर अधिक बल था। ध्वनि के विचार ने काव्य के आभ्यंतर को समझने की गहरी अंतर्दृष्टि प्रदान की। ध्वनि से पहले अन्य सिद्धांतों और संप्रदायों ने अपने मत को स्थापित करते हुए दूसरे भिन्न मतों को उपेक्षणीय माना, किंतु ध्वनिकार ने सभी मतों पर विचार करते हुए काव्य के बाह्य या आभ्यंतर तत्व के रूप में उन्हें समुचित महत्व प्रदान किया और उनका तारतमिक संबंध निरूपण किया। काव्य की अवयविक या संगठनात्मक अवधारणा को भी ध्वनिकार ने प्रस्तावित किया।
साथ ही रसध्वनि की संश्लिष्ट अवधारणा प्रस्तावित कर काव्यास्वाद की प्रक्रिया को स्पष्ट किया। अपनी इस चर्चा को हम संक्षेप में इस प्रकार कह सकते हैं। ध्वनि सिद्धांत का प्रतिपादन नौवीं शताब्दी में आचार्य आनंदवर्धन ने किया। ध्वन्यालोक उनका ग्रंथ है जिसके तीन भाग हैं, कारिका, वृत्ति और उदाहरण। अभिनवगुप्त ने ध्वन्यालोक पर लोचन नाम से अपनी प्रसिद्ध टीका लिखी है। यह टीका ध्वनि सिद्धांत की विवेचना का अनिवार्य अंग है और ध्वन्यालोक लोचन नाम से प्रसिद्ध है। ध्वनि समस्त काव्य व्यापार और उसके घटकों के लिए प्रयुक्त व्यापक संज्ञा है, जिसमें वाच्यार्थ, वाचक शब्द, व्यंग्यार्थ, शब्दार्थ व्यापार और इन सब के समुदाय रूप काव्य विशेष सभी का समावेश है। ध्वनि विरोधी तीन प्रमुख मत हैं, अभाववाद, भाक्तवाद और अनिर्वचनीयतावाद। ध्वनि की संकल्पना वैयाकरणों के स्फोट सिद्धांत पर आधारित है। आनंदवर्धन ने स्पष्ट रूप से इसका ऋण स्वीकार किया है। आनंदवर्धन के अनुसार काव्यार्थ के दो रूप होते हैं, वाच्यार्थ और व्यंग्यार्थ। व्यंग्यार्थ को ही आनंदवर्धन ने प्रतीयमानार्थ कहा है। ये प्रतीयमान अर्थ ही काव्य का लक्ष्यभूत है और रसानुभूति या सौंदर्य प्रतीति का कारण है। वाच्यार्थ और प्रतीयमानार्थ में आधार आधेय संबंध माना गया है। सहृदय ही काव्य का अधिकारी होता है। काव्य में पाई जाने वाली ध्वनि तीन प्रकार की होती है, वस्तु ध्वनि, अलंकार ध्वनि और रसध्वनि। रसध्वनि ही श्रेष्ठ काव्य की कसौटी है। ध्वनि की कसौटी के आधार पर आनंदवर्धन ने काव्य की तीन कोटियां भी बताई हैं, ध्वनि काव्य, गुणीभूत व्यंग्य काव्य और चित्र काव्य। ध्वनि सिद्धांत काव्य की आवयविक संकल्पना पर आधारित है।